गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Zoology Classes में। प्रीवियस वीडियो में हम पढ़ रहे थे मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स। इनमें हमने Root system का अध्ययन किया था। हमने डिस्कस किया था कि Root system सामान्यतः नेचर में तीन प्रकार के देखे जाते हैं, जिनमें tap root system, fibrous root system, adventitious root system पाए जाते हैं। तो हमने प्रीवियस वीडियो में टेप रूट सिस्टम का अध्ययन किया था। आज हमारे वीडियो का बेस रहेगा Fibrousrootsystem और Adventitiousrootsystem. हम बात करें Fibrousrootsystem, जिन्हें रेशेदार या झकड़ा मूल तंत्र कहते हैं, जैसे कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, इनमें जड़ें जकड़ी हुई रहती है, अर्थात कंजेस्टेड रूट हमें देखने को मिलती है। अगर हम इनकी विशेषताओं की बात करें तो it is a root system formed of a number of fine threads like branch root. झकड़ा मूल तंत्र की बात करें तो ये एक छोटे-छोटे पतले जड़ों से बना हुआ एक तंत्र होता है, जिनमें रेशे के समान छोटी-छोटी जड़ें एक समूह में मिलकर एक बंच का फॉर्मेशन करती है और ये बंच तने को आधार प्रदान करने का कार्य करता है। तो, अ, जकड़ा जड़ तंत्र की बात करें तो इनमें अलग-अलग ब्रांचेज में डिवाइड रहती है, अर्थात जो टेप रूट सिस्टम में हम देखते हैं कि स्टेम से जो, अ, रूट निकलती है, रेडिकल पार्ट से जो रूट निकलती है वो सामान्यतः डिसेंडिंग, अ, वे में ग्रो करती है, लेकिन यहाँ जो Fibrousrootsystem में केवल एक जो जड़ होती है वो डिसेंडिंग और इरेक्ट पोजीशन में ग्रो करती है, लेकिन बाकी सभी जो ब्रांचेस होती है वो सामान्यतः ओब्लिक या तिरछी वृद्धि करती है। तो जो मुख्य मूल होती है वो मूल सामान्यतः सीधी ग्रो करती है। जैसे आपको ये डायग्राम दिखाई दे रहा होगा Fibrousrootsystem का, इनमें ये ग्राउंड लेवल है, इनमें जो ये एक, ए, जो मुख्य जड़ है वो सामान्यतः बिल्कुल सीधी ग्रो करती है और इसके पास वाली या साइड वाली जो लेटरल ब्रांचेस होती है ये सामान्यतः ओब्लिक, अ, ग्रोथ करती है या तिरछी वृद्धि करती है। तो ये आधार से अर्थात तने के आधार से कई छोटे-छोटे धागों के रूप में या रेशों के रूप में ये जड़ें निकलती है। अतः इन्हें, अ, आप ये कह सकते हैं कि ये छोटे-छोटे धागों का एक गुच्छा बना लेती है और इस प्रकार व्यवस्थित होती है जैसे ये तने को जकड़े हुए है, अर्थात, अ, ये तने को पूरी तरह से होल्ड रखती है और टेप Root system की बजाय तने को अधिक मजबूती प्रदान करने का कार्य Fibrousrootsystem में हमें देखने को मिलता है। इनके अलावा टेप Root system से ये अधिक सरफेस एरिया कवर करती है, अर्थात अधिक सरफेस एरिया कवर करने के कारण ये वाटर और मिनरल्स का भी एब्जॉर्प्शन इजीली कर पाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ ग्राउंड लेवल में अधिक सरफेस एरिया कवर करती है, जिनके कारण इनको जल और खनिज लवण आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। इनके अलावा हम देखें Fibrousrootsystem की, तो fibrous root systems occurs in monocot plants, example wheat, barley. अगर हम रेशेदार या झकड़ा मूल तंत्र की बात करें तो ये सामान्यतः हमें एक बीजपत्री पादपों में देखने को मिलता है, जिनमें गेहूं, जौ, ज्वार आदि आते हैं, जैसे वीट, बार्ले, सोरगम आदि प्लांट्स में हमें Fibrousrootsystem देखने को मिलता है। अब बात करते हैं हम Adventitiousrootsystem की, जिसे अपस्थानिक मूल तंत्र भी कहा जाता है। तो यहाँ एक मैंने Adventitiousrootsystem का फिगर मेंशन किया है, जो कि आपको अनियन ट्री या बरगद के वृक्ष के रूप में दिखाई दे रहा होगा। ये एक बरगद का वृक्ष है, इनमें ये मुख्य जड़ है। इनके अलावा इनकी जो स्टेम या तने की जो शाखाएं होती है, इनसे जो फाइब्रस या जो रेशे के समान जड़ें निकलती है, ये एडवेंटिशियस रूट बनाने का कार्य करती है। Adventitiousrootsystem की बात करें तो एडवेंटिशियस एक ग्रीक वर्ड है, जिसका शाब्दिक अर्थ लैटिन भाषा में होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, अर्थात ये जड़ें सामान्यतः मूलांकुर से विकसित नहीं होती है। अतः आप कह सकते हैं कि मूलांकुर के अतिरिक्त अगर किसी पादप भाग से कोई जड़ें विकसित होती है तो वो सामान्यतः अपस्थानिक जड़ें कहलाती है। हम देखते हैं अपस्थानिक जड़ों में तो it is a system of roots and their branches. ये जड़ों का एक ऐसा तंत्र है जो इनकी शाखाओं which develops on a plant from places other than the radicle, अर्थात ये जड़ें रेडिकल या मूलांकुर के अतिरिक्त अन्य पादप भागों से विकसित होती है या अन्य स्थानों से डेवलप होती है, अतः इन्हें अपस्थानिक या Adventitiousroot कहते हैं। Adventitious root can be underground और अबव ग्राउंड। Adventitiousroot की बात हम करें तो ये सामान्यतः भूमि के नीचे भी हो सकती है और भूमि के ऊपर भी हो सकती है, अर्थात अंडरग्राउंड भी हो सकती है और अबव ग्राउंड भी ये देखने को मिलती है। सामान्यतः हम बात करें तो अगर भूमि की सतह की बात करें तो भूमि की सतह पर ये अंडरग्राउंड वे में भी हमें देखने को मिलती है। जैसे विभिन्न प्रकार की जो ग्रासेज है या घासें हैं, उनके जो स्टेम्स के नोड है, उन नोड से ये एडवेंटिशियस रूट डेवलप हो सकती है। इनके अलावा जो पादप के कटे फटे स्थान हैं वहां से भी ये जड़ें आसानी से निकलती है। अर्थात जो नोड या प्लांट के कोई स्टेम में इंजरी पार्ट है वहां से भी ये इजीली ग्रो कर जाती है। इनके अलावा हम देखें तो in many plants they arise from the places of injury. कई पादपों में ये इंजरी वाले पार्ट या क्षतिग्रस्त भाग से विकसित होती है। तो एडवेंटिशियस रूट में हमें कई प्रकार के मॉडिफिकेशंस या रूपांतरण देखने को मिलते हैं, जो सामान्यतः तने या इनकी शाखाओं पर उपस्थित घावों या क्षतिग्रस्त भाग से भी डेवलप होते हैं। हम कॉमन एग्जाम्पल की बात करें तो Adventitiousrootsystem में हम रोज, शुगरकेन और बोगनविलिया अर्थात गुलाब, गन्ना और बोगनविलिया पादपों में हमें इस प्रकार की Root system देखने को मिलता है। इनके अलावा बनियन जो कि बरगद ट्री है और एक विशाल ट्री है, इसमें हमें Adventitiousrootsystem देखने को मिलता है। तो स्टूडेंट्स ये था Fibrousrootsystem और Adventitiousrootsystem के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे अधिक से अधिक शेयर और मेरे YouTube channel Zoology Classes को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले दिनों में आपको और महत्वपूर्ण वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिल सके। धन्यवाद।